हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड में कोई भी भर्ती आती है तो उसके साथ आती है कंट्रोवर्सी, यानी कि विवाद। अगर मैं पूरी तरह से सच्चाई बताऊं तो बहुत सारा विवाद आता है। कोई भी पार्टी को जो है यहाँ पे खुश नहीं रखा जाता है झारखंड में। इसका रीज़न क्या है ना कि यहाँ के जो मंत्री हैं, नेतागण हैं, मुख्यमंत्री हैं, सभी मूर्ख मंत्री हैं। I mean फूल। समझ रहे हो मेरी बात को? अब मैं बोलूँगा कि मैं ही सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हूँ तो मैं ही क्यों नहीं मंत्री या मुख्यमंत्री बन जाता हूँ। देखिए, डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में सभी को फ्रीडम ऑफ स्पीच है, अपनी बात रखने का हक है। मैं जो देख रहा हूँ वही आपके सामने रख रहा हूँ। आपको पता ही होना चाहिए कि दे ये जो झारखंड प्रदेश है, हमारा झारखंड प्रदेश में ऐसी ऐसी चीज़ें हुई है जिसके बारे में कुछ कहा ही नहीं जा सकता है। बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल यहाँ पे जो है चीज़ें होती है। टेट परीक्षा जो कि बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं, उत्तर प्रदेश के जो विद्यार्थीगण हैं वो इस बात से रिलेट कर पाएंगे कि वहाँ पे टेट परीक्षा होती है तो लड़के फ्रस्ट्रेशन में आ जाते हैं। वो बोलते हैं कि बार बार टेट की परीक्षा, यूपी टेट की परीक्षा क्यों ले रहे हो, भर्ती की परीक्षा कब आएगी, सुपर टेट कब होगा। सुपर टेट यूपी में शिक्षक बहाली करने के लिए जो है लिया जाता है। तो ऐसे में कुछ प्रदेश वाले भर्ती के लिए लड़ रहे हैं और हमारे देश में यानी हमारे प्रदेश में यहाँ पे भर्ती के नाम पे सिर्फ ठेंगा दिखाया जा रहा है विद्यार्थियों को। तो इसी मसले पे, इसी मुद्दे पे पूरी डिटेल्स में जो है हाईकोर्ट के ऑर्डर को भी हम लोग पढ़ेंगे और क्या-क्या चीज़ें हुई है। सबसे पहले माफ़ी के साथ मैं शुरुआत करूंगा। पिछले दिन मैंने वीडियो में कह दिया था कि बाहर के लोग भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। जल्दबाजी में, हड़बड़ी में, व्यूज के चक्कर में मैं बिल्कुल सारी बातें एक्सेप्ट करता हूं। एक्चुअली क्या है ना कि सच बात बोल देने से कोई छोटा या बड़ा इंसान हो नहीं जाता है। तो खैर, आपकी माफ़ी आप देना चाहते हो या नहीं देना चाहते हो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अगर आपको लगता है कि मैंने गलती की है और आप मुझे माफ़ कर रहे हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में एक बार यस जरूर लिख दीजिएगा। अगर आप मुझे माफ़ नहीं कर रहे हो तो नो लिख दीजिएगा। मैं माफ़ी चाहता हूं कि मैंने आपको जो है गलत इन्फॉर्मेशन दी, जल्दबाजी में व्यूज़ के चक्कर में ये बातें हो गई थी। तो फिलहाल हम लोग हाईकोर्ट के कॉपी को ही एक बार फिर से ओपन करेंगे और जो कॉपी में बातें बताई गई है वो मैं आपके साथ साझा करूंगा। देखिए, ये नहीं है, वेट ए मिनट, मैं अब वो कॉपी को जो है एक बार आपके सामने रख देता हूं। ये देखो, ये है जजमेंट की कॉपी। अब इस जजमेंट वाले कॉपी को हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए, यहाँ पे जब आप नीचे आओगे ना, वो जो एट नंबर वाला फर्दर है, यहाँ से देखिए, इस पॉइंट में स्पष्ट रूप से लिख रखा है, we further direct that that those residents of a state of Jharkhand who are otherwise eligible to appear in the examination and hold a CTET certificate और a certificate issued by the neighbouring state. देखिए, यहाँ से मैंने जो है एक्चुअली वो बोलते हैं ना कि सरसरी नज़र पे आप पढ़ते हो तो चीज़ें आपसे मिस्टेक, I mean गलतियां तो आपसे होगी ही होगी। अब किन्हीं से होता हो नहीं होता हो, लेकिन मुझसे गलती हुई है, माफ़ी फिर से मांगता हूँ। यहाँ पे बोला गया है कि जो झारखंड के निवासी हैं अगर उन्होंने सीटेट डिग्री होल्ड करी है तो उनको भी इस भर्ती में शामिल किया जाए। देखिए यहाँ पे ऑनगोइंग प्रोसेस लिखा है, यानी कि इस भर्ती में शामिल किया जाए, पहली बात। दूसरी बात, अगर उन्होंने नेबरिंग स्टेट यानी कि पड़ोसी राज्य से यूपी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, एमपी, कहीं से भी महाराष्ट्र से टेट पास कर लिया है, उनको भी इस ऑनगोइंग प्रोसेस में आपको शामिल करना होगा, यानी कि इस भर्ती में उनको मौका देना होगा। ऐसा किसने कहा है? ऐसा कहा है हमारे हाईकोर्ट ने, झारखंड हाईकोर्ट ने ये ऑर्डर दिया है। ये बात जो है गड़बड़ी हुई थी। अब देखिए, अब थंबनेल में आपने देख लिया होगा कि मैं तो लिख दिया हूं कि क्या सरकार फिर से धोखा देगी। इसका रीजन भी बताता हूं, धोखा देने वाली बात। झारखंड सरकार सुप्रीम कोर्ट अगर जाती है तो ऐसे में क्या होगा? देखिए, सुप्रीम कोर्ट जाने में कोई बुराई नहीं है, देश की सर्वोच्च माननीय न्यायालय है, उनके फैसले को जो है हम लोग सर मस्तक पे रखेंगे, उनके बातों को मानेंगे और सभी को मानना भी चाहिए। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ ना कि सरकार यहाँ पे चालाकी करेगी। सुप्रीम कोर्ट में जाकर ये मामला फंसेगा, लेट लगेगा, डिले होगा और इसी बीच सरकार ने एग्जामिनेशन डेट को कर दिया, जो कि जनवरी से आपका जो है एग्जामिनेशन स्टार्ट है वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए। अब इससे क्या होगा ना, देखो इससे कियोस मचेगा, इंग्लिश में वर्ड है कियोस, यानी भगदड़ मच जाएगी, अफरा तफरी मच जाएगी। लोग जो है यहाँ पे ये फटाफट एग्जाम को ये कंडक्ट कराकर कंप्लीट कर लेंगे और बाद में बोलेंगे कि भाई रिजल्ट आ गया है, बच्चे को नौकरी पे हम रख रहे हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया। तो ऐसे में नए विद्यार्थियों को कैसे शामिल किया जाए? अगर सुप्रीम कोर्ट सरकार के अगेंस्ट में भी जो है फैसला देती है तो भी जो ये पीछे नहीं हटेंगे और फिर एंड ऑफ the day में जो रिजल्ट आएगा ना, उसको भुगतना भुगतने के लिए जो है सिर्फ और सिर्फ कौन विद्यार्थी जिम्मेदार होंगे? झारखंड के बच्चे जिम्मेदार होंगे। एक्चुअली जिम्मेदार नहीं होंगे, उनको भुगतना पड़ेगा, भुक्त भोगी वो बनेंगे। तो ऐसे में आप झारखंड में पैदा हुए हो तो मुझे कभी-कभी फील आती है ना कि मैं एक्चुअली गुलाम झारखंड में पैदा हुआ, यहाँ पे जो है कुछ डिक्टेटर लोग ही राज कर रहे हैं, फंडामेंटल चीजें हमें नहीं मिल पा रही है। झारखंड टैट अगर बार-बार हो जाए, ये फंडामेंटल राइट है। अब मैं अपने से कुछ भी बनाकर नहीं बोल रहा हूं। एनसीटी आप सभी जानते हो कि शिक्षक भर्तियों को लेकर या शिक्षक को लेकर जो है निर्णय एनसीटीई लेती है। इन्होंने, इस संस्थान ने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि आप अगर टेट परीक्षा अपने यहाँ कराते हो अच्छी बात है, नहीं कराते हो आप सी टेट को वैलिडिटी दे सकते हो। झारखंड में 2016 में जेटेट की परीक्षा को कंडक्ट कराया गया, उसके बाद ये कान में तेल डालकर सो गए, एक भी परीक्षा इन्होंने कंडक्ट नहीं कराई। और इनकी चालाकियां देखो, ये भर्ती निकाल देते हैं। 16 के बाद से 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 में बच्चे पास हुए हैं या नहीं हुए हैं, वो कहाँ जाएंगे? कुछ लोग, मैं देखो मैं ना सभी लोगों का भला चाहता हूं, मैं हमेशा से कहता हूं कि जेटेट की परीक्षा ली जाए। तो कुछ मान्यवर महानुभाव जो इंसान है वो नीचे कमेंट में करते हैं कि तुम क्या सीटेट फेल हो क्या? तो इन निरामूर्खों को कैसे बताऊं कि सीटेट की परीक्षा इतनी आसान है कि जब भी बैठूंगा दिन में, रात में, सुबह शाम में ब्रश करते हुए एग्जाम पास कर जाऊंगा, कभी भी उसके लिए टेंशन मत लेना है। मैंने एग्जाम पेपर वन, पेपर टू दोनों क्वालिफाई करके रखा हुआ है और मुझे सर्टिफिकेट किसी को दिखाने की ज़रूरत नहीं है। सीटेट ही ले लो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं हमेशा से चाहता हूँ इंक्लूसिव एजुकेशन, आप लोगों ने पढ़ा होगा, इंक्लूसिव एजुकेशन का मतलब होता है सभी का विकास, सभी का भला हो। और अगर एक जेटेट ले लिया जाएगा ना, तो मैं बार बार कहता था ना कि यहाँ पे कोई ना कोई ग्रुप जो है नाखुश हो जाता है। तो एक ग्रुप नाखुश होगा, वो है जेटेट सोलह के जो विद्यार्थी पास हुए हैं और जेटेट बारह के जो विद्यार्थी पास हुए हैं, वही लोग जो है थोड़े से कुंठा में रहेंगे। बाकी कोई भी विद्यार्थी जो है इस रूल के खिलाफ, इस जेटेट के परीक्षा के खिलाफ नहीं होगा। तो सरकार को सबसे अच्छा यही करना चाहिए कि एक जेटेट की परीक्षा ले ली जाए, उसके बाद जो है भर्ती को लाया जाए। अगर ये ऐसा नहीं करती है तो मैं कहूँगा कि जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है उसे चलता हुआ रहना देना चाहिए और सीटेट को वैलिडिटी दे दीजिए, दे देनी चाहिए। उसके बाद अब बाद में जो है जेटेट लेकर को है, जो कोर्ट ने कहा है उसके अनुसार आप जो है तीन, आई मीन जो तीन साल के अंदर एक पहला एग्जाम होगा उसमें जो है आपको पास करके जॉब को बचाना होगा। तो मैं उसके भी साथ हूँ। फिलहाल आप लोगों की जो भी राय है, अगर आप नए सीटेट को कंडक्ट कराना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके सीटेट लिखिए। अगर आप चाहते हो कि नहीं झारखंड में जो है जेटेट होना जरूरी है तो नीचे कमेंट करके जेटेट लिखिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। फिर से एक बार माफ़ी चाहूँगा जो मैंने गलत इन्फॉर्मेशन दी, इसके लिए जो है मैंने ये वीडियो बनाई ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे, एक्स वाई जेड आपके ऊपर उंगली या मेरे ऊपर उंगली ना उठाए। Thank you so much.